नमस्कार, आप Khabar India देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ आदर्श तिवारी। यूपी की गाजियाबाद से एक तस्वीर निकलकर सामने आई। उस वीडियो में हमें दिखाई दिया कि कुछ लोग कैसे उपद्रव फैला रहे हैं। कुछ लोग अपने आप को हिंदू संगठनों का बताकर bangladesh के नाम पर कुछ मुसलमानों के साथ मारपीट कर रहे हैं। यह वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ तो akhilesh yadav तक ने इसे रिट्वीट कर दिया। इस वीडियो के जरिए से akhilesh yadav yogi adityanath पर निशाना साधने चले थे, सवाल उठाने चले थे यूपी में योगी सरकार को लेकर और पूछ रहे थे कि क्या योगी एक्शन लेंगे। अरे जनाब akhilesh yadav, उत्तर प्रदेश में yogi adityanath के लिए कानून से बड़ा कुछ नहीं है। उन्हें इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि हिंदू है, मुसलमान है, ईसाई है, सिख है। उन्हें सिर्फ इस बात से फर्क पड़ता है कि कानून व्यवस्था के साथ कोई खिलवाड़ समझौता नहीं। अगर किसी ने कानून व्यवस्था के साथ खिलवाड़ किया तो उसे जहन्नुम में पहुंचाने का, उसका इलाज करने का ठेका yogi adityanath के पास ही है। वो अच्छे से जानते हैं कि उसका क्या करना है। तो yogi adityanath को यह बताने की जरूरत नहीं है कि आखिर वो मुसलमान पर कार्रवाई कर रहे हैं या फिर हिंदू पर। अक्सर आपने देखा होगा कि यूपी में कोई भी कार्रवाई होती है तो वहां पर एक नैरेटिव सेट करने वाले बिलबिला उठते हैं। कुछ राजनीतिक और कुछ लिब्रांडू लोग जो अपने आप को मुसलमानों का हितैषी बताते हैं, वो माइनॉरिटी पर हो रहे अत्याचार को लेकर सवाल खड़े करने लगते हैं। यहां तक कि हमने कई बार देखा है कि इसमें ह्यूमन राइट वाले तक कूद पड़ते हैं और yogi adityanath की कार्रवाई को एक धर्म पर कार्रवाई बताने लगते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। अगर माफिया अतीक अहमद का सफाया होता है तो अनिल दुजाना भी मार गिराया जाता है। अगर बड़े-बड़े माफियाओं को मिट्टी में मिलाया जाता है तो उसमें ना धर्म देखा जाता है ना जाति देखी जाती है। अब यूपी के गाजियाबाद से एक तस्वीर निकलकर सामने आई जिसमें झुग्गियों में रहने वाले लोगों को बांग्लादेशी बताकर पीटने का मामला निकलकर सामने आया। अब बात एक बार फिर से हिंदू मुसलमान के तौर पर हो गई थी, क्योंकि जो लोग वहां झुग्गियों में रह रहे थे वो मुसलमान थे। ऐसे में सवाल उठना लाजमी था और योगी सरकार को घेरने का काम भी तमाम विपक्षी दल करने लगा। लेकिन योगी ने देर नहीं लगाई। महाराज yogi adityanath ने 24 घंटे के अंदर ही सख्त एक्शन ले लिया और साथ ही yogi adityanath ने पुलिस को एक ऐसा आदेश दिया जिसके बाद हिंदू रक्षा दल के अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी उर्फ पिंकी और हरिओम सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद अब उन पर रासुका यानी राष्ट्रीय सुरक्षा कानून लगाए जाने की तैयारी की जा रही है। रासुका के जरिए से बड़ी कार्रवाई होती है और रासुका कोई छोटा मोटा एक्ट नहीं है। इसके जरिए से ऐसी कार्रवाई होती है कि इन आरोपियों को, इन अपराधियों को अपनी नानी तक याद आ जाएगी। लेकिन रासुका के तहत अब पुलिस इन पर कार्रवाई कर रही है। cm yogi अक्सर अपराधियों और कानून को हाथ में लेने वालों के खिलाफ सख्त रवैया ही अपनाते हैं, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, इलाज एक जैसा होगा। योगी सरकार ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त एक्शन लेने से पीछे नहीं हटती, चाहे फिर वो कोई भी क्यों ना हो। दोनों आरोपी हिंदू रक्षा दल से जुड़े हैं। पुलिस उन पर रासुका लगाने की तैयारी कर रही है। cm yogi के इस कदम की अब जमकर तारीफ हो रही है।
खबर के मुताबिक हिंदू रक्षा दल के अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने अपने करीब 20 समर्थकों के साथ मिलकर शुक्रवार को गुलधर रेलवे स्टेशन के पास झुग्गियों में रहने वाले लोगों को बांग्लादेशी बताकर उनके साथ मारपीट की और लाठी डंडों से उनकी झुग्गियों में भी तोड़फोड़ की। इस हमले में कई लोग घायल हो गए थे, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। जांच में पता चला कि जिन लोगों के साथ मारपीट की गई थी वो बांग्लादेशी नहीं बल्कि यूपी के शाहजहांपुर के रहने वाले हैं। इससे पहले समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने इस घटना को लेकर प्रदेश सरकार पर निशाना साधा था और कोर्ट से इस पर स्वतः संज्ञान लेने की मांग कर डाली थी। अरे आप yogi adityanath से कहते Akhilesh Yadav और उन तक ये खबर पहुंची होती तो तब तक एक्शन हो चुका होता। अखिलेश साहब की तरह yogi adityanath किसी पर्टिकुलर लोगों पर या बिरादरी पर या फिर किसी धर्म पर कार्रवाई नहीं करते। उनकी नजरों में हर कोई एक है, उनकी नजरों में हर एक अपराधी को एक तराजू से ही तोला जाता है और उसका इलाज भी एक जैसा ही होता है। Akhilesh Yadav ने क्या लिखा था? लिखा था कि कानून हाथ में लेने का अधिकार तो सरकार को भी नहीं है, फिर उनके संगी साथी गुर्गों को कैसे हो सकता है? यानी सीधे तौर पर योगी पर सवाल उठा रहे थे। इस हिंसक मामले में न्यायालय से स्वतः संज्ञान लेने का आग्रह है। आशंका की शिकायत होनी चाहिए, मनमानी हिंसा नहीं। कहीं यह भी भारतीय जमीन पार्टी का कोई खेल तो नहीं जो जमीन खाली कराने का नायाब तरीका निकाल रही है। सपा अध्यक्ष ने कहा कि ऐसी घटनाओं से उत्तर प्रदेश की छवि खंडित हो रही है। देश की राजधानी के इतने करीब घटे इस कुकृत्य के इस पक्ष की भी जांच कहीं ना कहीं होनी चाहिए। लेकिन अब साफ हो चुका है, yogi adityanath तक जैसी ये खबर पहुंची, लखनऊ से बड़ा ऑर्डर आया और गाजियाबाद में हिंदू रक्षा दल के दोनों ही आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया। और कोई छोटी मोटी कार्रवाई नहीं, बल्कि अब रासुका के तहत कार्रवाई होने की तैयारी है। रासुका के तहत ऐसी कार्रवाई होगी कि ये आरोपी भी बिलबिला उठेंगे। लेकिन yogi adityanath ने एक बार फिर से साफ कर दिया है कि उनके लिए हर एक अपराधी एक तराजू से देखा जाएगा। उनके लिए हिंदू हो या मुसलमान, अगर किसी ने लोगों के साथ उत्पीड़न किया, उन्हें अपना शिकार बनाया, तो उसका इलाज करना yogi adityanath अच्छे से जानते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में कानून के साथ खिलवाड़ करना योगी को मंजूर नहीं। इस खबर पर क्या है आपकी राय, कमेंट कर जरूर बताएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।